नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प टॉपिक के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग डिस्कशन होगा। हम लोग बात करने वाले हैं tibetan government in exile के बारे में, जो india में है, which is based in Dharamshala in Himachal Pradesh. Recently Tibetan government in exile जो है उनके इलेक्शन हुआ और उस इलेक्शन में penpa Tsering अगले प्रेसिडेंट बनेंगे tibetan government in exile के, राइट। और जो प्रेसिडेंट इलेक्ट है penpa Tsering, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया जहां पे उन्होंने कहा कि China should learn Buddhism first to have any sort of discussion और to have, uh, any sort of information about the succession of Dalai Lama. तो हम लोग इस पर्टिकुलर डिस्कशन में सबसे पहले तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन जानेंगे with respect to the elections to the Tibetan government in exile, right. अब दूसरे भाग में हम लोग बात करेंगे सक्सेशन ऑफ Dalai Lama के बारे में। तो चलिए ये इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन लेते हैं। स्टे ट्यून्ड विथ मी, मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. और अगर आप UPSC Civil Services Examination तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास सुनहरा मौका है। हमने स्मार्ट कोर्स बनाया है, क्यूरेटेड कंटेंट है, prelims, mains, current affairs, essay writing, lot of content is there. Just visit these details so that you can avail these services from StudyIQ. चलिए बात करते हैं खबर के बारे में। मैंने आपको बताया कि Penpa Tsering, this is Penpa Tsering, जो पहले स्पीकर रह चुके हैं पार्लियामेंट इन एग्जाइल के। इस पार्लियामेंट में 45 सीटें हैं, राइट, 45 लोग हैं। Again they have their own chief election commissioner, they have all the bodies based in India itself. अब रिसेंटली इलेक्शन हुई थी सेंट्रल टिबेटन एडमिनिस्ट्रेशन की, यानी कि tibetan government in exile जो india में है, which is based in Dharamshala, और उसमें Penpa Tsering has won the election. अब क्या हुआ इलेक्शन में, जो उनके चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वांगडू शेरिंग, उन्होंने डिक्लेयर किया कि Penpa Tsering, who is the former speaker of Tibet's parliament, he is the winner of 2021 general election. उनको कहते हैं सिक्योंग। सिक्योंग मतलब पॉलिटिकल लीडर जो प्रेसिडेंट के लिए। अब इनके यहाँ पे दो इलेक्शन होते हैं, एक प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होता है और दूसरा पार्लियामेंट्री इलेक्शन भी होता है 45 सीटों के लिए। अब penpa Tsering ने किसे हराया? देखिए penpa Tsering के खिलाफ खड़े थे औकतसांग केलसांग दोर्जी, उनको उन्होंने एक स्लिम मार्जिन से 5000 वोटों से उन्होंने हराया, राइट। तो दोर्जी को 28,900 वोट मिले थे, पेनपा को 34,000 के आसपास वोट मिले। अब पेनपा की अगर बात करें हम लोग, देखिए penpa Tsering 2016 में भी उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया था प्रेसिडेंट के लिए और ही लॉस्ट टू लोबसांग सेंगे, राइट। तो इस बार वो जीत चुके हैं। अब सबके दिलों में सवाल ये जरूर आ रहा होगा कि सर इनके इलेक्शन होते हैं तो कैसे होते हैं, क्या होता है एग्जैक्टली। देखिए अगर हम लोग बात करें टिबेटन्स की, टिबेटन्स जो अभी they are living in exile, जो tibet में नहीं रह रहे हैं, almost 1.3 lakh Tibetans who are living outside Tibet, majority of them are in India, many are spread across the globe. ये लोग वोट करते हैं इलेक्शन में और उनका खुद का जो इलेक्शन कमीशन है वो आइडेंटिफाई करता है इन सारे सिटीजन्स को। मेजॉरिटी india में आप देख सकते हो कि this is a picture from India जहां पे वोटिंग हुई थी in the ballot box itself. अब इसके अलावा there are many other provisions for people to vote from outside also. अब इस बार जो उनके चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वांगडू शेरिंग, उन्होंने कहा था कि approximately 83,000 voters are likely to participate, but again not that many participate, around 60-65 did participate in this electoral exercise. अब जिसमें पता चला कि कौन प्रेसिडेंट बनने वाला। अब जैसे ही इलेक्शन हुआ उसके बाद काफी ज्यादा एक यूफोरिया था, स्पेशली टिबेटन्स के अंदर। जो आउटगोइंग प्रेसिडेंट थे लोबसांग सांगे, उन्होंने एक क्लियर कट मैसेज दिया। उन्होंने कहा कि हम लोग एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैसेज भेज रहे हैं बीजिंग को, जहां पे देखिए बीजिंग यानी कि china में कोई डेमोक्रेसी नहीं है, tibet में कोई डेमोक्रेसी नहीं है, tibet में उन्होंने टिबेटन्स को कंट्रोल किया हुआ है। हम लोग under the great leadership of Dalai Lama exile में रहते हुए, यानी कि india में रहते हुए, धर्मशाला में रहते हुए हम लोग, हम लोग को एक गिफ्ट ऑफ डेमोक्रेसी मिला हुआ है। अब इसके अलावा जो प्रेसिडेंशियल इलेक्ट है penpa Tsering, उनको जब सवाल पूछा गया कि china का क्या रोल है with respect to succession of Dalai Lama, इसके ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे, तो उन्होंने कहा कि सबसे पहले तो चाइनीज लीडरशिप को buddhism सीखनी चाहिए, उसके बाद वो समझ सकते हैं कि किस तरह Dalai Lama या फिर Dalai Lama का जो भी अभी सक्सेसर होगा उनको कैसे चूज किया जाता है। अगर उनको buddhism पता नहीं है, अगर उनको buddhism की नॉलेज नहीं है, तो उन्हें जो अभी के Dalai Lama है उनकी डिसीजन को रेस्पेक्ट करना चाहिए और समझना चाहिए कि जो issue of succession of Dalai Lama है, it is a purely religious matter, right. चलिए, ये तो अब अंडरस्टैंडिंग थी इलेक्शन की, जहां पे मैंने बताया कि Penpa Tsering is going to be the president of Tibetan Central Administration, that is the government in exile in India. अब सवाल ये उठता है सक्सेशन का ये क्या विवाद चल रहा है। देखिए, अगर हम लोग बात करें issue of succession of Dalai Lama, इसके अंदर मल्टीपल पार्टीज अब इन्वॉल्व हो चुकी है। अब india तो है ही, हम जानते हैं कि india में ही गवर्नमेंट इन एग्जाइल चलता है। china एक पार्टी है, china का जहां पे tibet का कब्जा है, और यूनाइटेड स्टेट्स भी इसमें शामिल हुआ है, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स में एक एक्ट है, वो रूल्स एंड रेगुलेशंस ला चुके हैं किस तरह वो tibet में सरकार या फिर किस तरह tibet की गवर्नेंस होनी चाहिए, किस तरह tibet में Dalai Lama का सक्सेशन होना चाहिए, इसके ऊपर यूनाइटेड स्टेट्स भी इन्वॉल्व है। तो चलिए बात करते हैं एग्जैक्टली क्या हो रहा है और क्या ये अंडरस्टैंडिंग है अलग-अलग पार्टीज की। तो यहाँ पे हम लोग चार लोगों की डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले india की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूं कि Dalai Lama क्या है। देखिए, सबके दिमाग में ये होता है कि Dalai Lama एक नाम है। देखिए, Dalai Lama is an institution, right. Fourteenth Dalai Lama का नाम, जो अभी Dalai Lama है, उनका नाम है तेंजिंग ग्यात्सो, और जल्द ही जुलाई 2021 में he is going to turn 86 years old, that means he is, uh, very old. So succession के बारे में सोचना पड़ेगा। अब Dalai Lama जो है, जो इंस्टीट्यूशन है या फिर जो भी इंसान है, राइट, उसको माना जाता है कि ही इज रीइंकार्नेटेड बुद्धा।
राइट। अब ट्रेडिशनली क्या होता है, नॉर्मली टिबेटन्स क्या करते हैं कि एक चाइल्ड रीइंकार्नेशन को ढूंढते हैं जिसको वो लोग Dalai Lama कहते हैं, और उस चाइल्ड को, उस बच्चे को कंटिन्यूअसली बुद्धिस्ट स्टडीज दी जाती है ताकि उनको प्रिपेयर करे for the role of Dalai Lama. अब इसके अलावा देर आर मेनी रूल्स, यानी कि अब देखिए कुछ अगर इस तरह की चीज नहीं हुई, अगर हम लोग बात करें अभी की जो Dalai Lama है तेंजिंग ग्यात्सो, उनको चूज किया गया था जब उनकी उम्र थी 2 साल, और उनको धीरे-धीरे ट्रेन किया गया कि you are going to be Dalai Lama. अब इसके बाद हम जानते हैं कि 1959 में ये जो Dalai Lama है तेंजिंग ग्यात्सो, he moved out of Tibet because of Chinese occupation, and from that time there is a government in exile in India, in Dharamshala. Again यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट इन्वॉल्व थी, ऑब्वियसली ये कहा जाता है कि सीआईए के एजेंट्स भी इन्वॉल्व थे, जहाँ पे उन्होंने, अ, tibet के जो, अ, Dalai Lama है तेंजिंग ग्यात्सो, इनको tibet से india में लाने में मदद की थी। अब सवाल ये उठता है आगे वाला सक्सेसर चूज किया है कि नहीं किया है, ये नहीं हुआ है। तो यहाँ पे अगर कुछ इस तरह की चीज नहीं हुई, ट्रेडिशनल चीज जहाँ पे एक बच्चे को ढूंढा जाता है, उसको Dalai Lama यानी कि बुद्धा का रीइंकार्नेशन बताया जाता है और उनको ट्रेनिंग दी जाती है, ये नहीं हुआ अभी। तो दूसरे भी मेथड्स हैं। अब दूसरे मेथड्स आपने देखा होगा बहुत बार, जैसे आपने देखा होगा Harry Potter and the Goblet of Fire. अब उसमें, uh, in the Goblet of Fire they put the names and one name appears. So even in Buddhism, although not magical stuff, but Buddhism में भी एक मेथड है called as the golden urn method. अब गोल्डन अर्न मेथड में क्या होता है कि इसमें नाम डाले जाते हैं और इसमें से एक नाम चुना जाता है to become Dalai Lama. This is one of the ways. या फिर इसके अलावा एक और भी इनके पास मेथड है इन दीज टेक्स्ट, इनके पास एक और मेथड ये लिखा हुआ है कि जैसे एक आटे का बॉल बनाया जाता है, उस आटे की बॉल में एक मॉन्क का नाम लिखा जाता है, right. Multiple monks who want to become this, uh, Dalai Lama, तो उनके नाम आटे के एक बॉल में डाला जाता है और उस आटे के बॉल को सुखाया जाता है and it is kept in the temple for some specified time. अब उसके बाद पब्लिक में वो जो आटे के बॉल्स है जिसमें डिफरेंट नेम्स है, उस बॉल को घुमाया जाता है और जो पहला आटे का बॉल बाहर गिरता है that would become Dalai Lama, that person would become Dalai Lama. तो कुछ इस तरह के मेथड से, इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं। तो इसके ऊपर एक विवाद छिड़ चुका है कि किस तरह हम लोग आगे वाले Dalai Lama को हम चूज करेंगे, क्योंकि ये ट्रेडिशनल चीज हुई नहीं है। How are we going to choose the next Dalai Lama, because the current Dalai Lama is old, 86 years old. So we'll try to understand what is the politics behind this, what are the different perspectives here. अब देखिए, पहले india की बात करें तो india एक पार्टी है ही। india ने अभी तक 5 सेपरेट असेंबलीज कन्वीन की है सीनियर मंक्स की। सीनियर मंक्स को उन्होंने बुलाया है, जहां पे उन्होंने कहा है कि जब भी हम लोग चूज करेंगे Dalai Lama तो उनको इंटरनेशनल लेजिटिमेसी मिले Dalai Lama के सक्सेसर को, इसीलिए india जो सीनियर मॉन्क्स है उनकी आइडियाज को ले रहा है, क्योंकि india ये कहता है कि एक इंटरिम पीरियड जरूर रहेगा कि अगर हम लोग एक ट्रेडिशनल मेथड भी फॉलो करें जहां पे एक, अ, यंग बुद्धा को, यानी यंग रीइंकार्नेट बुद्धा को सेलेक्ट करे और उनको ट्रेन करे, लेकिन इंटरिम पीरियड में तो कोई गवर्नेंस चाहिए, तो इसीलिए India is looking for some sort of international legitimacy for the next Dalai Lama, at least for the interim period. तो ये है india का स्टैंड। अब india के अलावा यहाँ पे china का अगर हम लोग देखें, china ने 2007 में उन्होंने एक ऑर्डर इशू किया। उन्होंने कहा कि we are going to oversee the selection of next Dalai Lama. उन्होंने कहा कि Dalai Lama के सिलेक्शन में सबसे पहले तो कोई बाहर वाली ऑर्गेनाइजेशन, कोई बाहर वाला इंडिविजुअल इसमें इन्वॉल्व नहीं होगा। उन्होंने कहा कि जो अभी का जो Dalai Lama है तेंजिंग ग्यात्सो, उनको जब चूज किया गया था, उनको जब पिक किया गया था, वो 1939 में किया गया था और इस चीज को अप्रूव किया था उस समय के Chinese president, that is Chiang Kai-shek, general Chiang Kai-shek ने इसको अप्रूव किया था। तो उसी तरह से हम लोग भी अभी अप्रूव करेंगे, उन्होंने ये कहा। और चाइनीज ऑफिशियल्स ने कहा कि जो पोटेंशियल सक्सेसर है हम लोग उसको कैसे चूज करेंगे, पिकिंग लॉट्स, यानी कि गोल्डन अर्न में जो भी नाम रहेगा उसमें से हम उस लॉट में से एक नाम निकालेंगे, which will be done in the Jokhang temple in Lhasa, Tibet का जो कैपिटल है, उस तरह से हम लोग नया Dalai Lama चूज करेंगे। अब ऑलरेडी इसके खिलाफ बहुत सारे स्टेटमेंट्स आए हैं, Dalai Lama Tenzin Gyatso himself and very close aides जो Dalai Lama के साथ है, उन्होंने भी इसके खिलाफ ऑलरेडी स्टेटमेंट दिया हुआ है कि हम लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे जो भी china की तरफ से Dalai Lama अनाउंस होगा उसको। अब यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स भी एक मेजर प्लेयर बन चुका है। यूएसए, देखिए former US president Donald Trump ने उनकी Tibetan policy and support act के तहत उन्होंने क्लियरली इनंसिएट कर दिया है कि अभी के जो Dalai Lama है Tenzin Gyatso, he would be the final authority on his own reincarnation, यानी कि उनके जो भी सक्सेसर रहेंगे उसके ऊपर फाइनल अथॉरिटी किसकी रहेगी, करंट Dalai Lama की। अब डोनाल्ड ट्रंप तो जा चुके हैं, अब बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन का क्या स्टांस है? बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने भी मोर और लेस ट्रंप की पॉलिसी ही फॉलो की है। उन्होंने कह दिया है कि we believe that the Chinese government should have no role in succession of Dalai Lama. अब इन सब चीजों में देखिए, एक तरफ china ये कहता है कि हम खुद Dalai Lama चूज करेंगे, और इनफैक्ट अगर हम लोग बात करें, china ने ऑलरेडी ये चीज की हुई है। अगर, अगर आपने china की अग्रेसिव पॉलिसी के बारे में सुना है, देखिए Dalai Lama के इंस्टीट्यूशन के नीचे सेकंड हाईएस्ट बॉडी ये माना जाता है कि it is Panchen Lama, right? Panchen Lama एक सेकंड इंस्टीट्यूशन है। अब 1995 में क्या हुआ कि जो करंट Dalai Lama है उन्होंने अपने पंचन lama को चूज किया। वो भी ट्रेडिशनल मेथड ये, एक बच्चे को चूज किया जाता है कि he would be second in command करके। तो 6 साल के एक बच्चे को पंचन lama करके चूज किया गया था। अब china ने क्या किया, china ने इस 6 साल के बच्चे को और उनकी पूरी फैमिली को अबडक्ट किया हुआ है to have control over the institution of Panchen Lama. और अभी की जो करंट Dalai Lama है वो कहते हैं कि China may resort to doing this also again because they have already done the same thing with the institution of Panchen Lama. अब india का एक स्टांस है, although I would say India is more of a neutral party which wants a sustainable, which wants a sustainable safe, uh, succession to the institution of Dalai Lama. अब यूएस तो क्लियरली स्टैंड ले चुका है कि जो भी करंट Dalai Lama कहेंगे that would be the final authority, but China says no, we have a say. अब अगर हम लोग यूएस की बात सुने, जो करंट Dalai Lama है, he can choose his own succession, but the current Dalai Lama he has been not very clear with respect to his own succession plan. क्योंकि अगर हम लोग अभी के जो Dalai Lama है तेंजिंग ग्यात्सो, उनकी बातें सुने, 2004 में उन्होंने कहा कि जब वो 90 साल के बनेंगे, यानी कि अभी से आगे 4 सालों बाद वो कंसल्ट करेंगे दूसरे तिब्बतन लीडर्स को और बात करेंगे कि जो 600 साल ओल्ड इंस्टीट्यूशन है Dalai Lama का, क्या वो कंटिन्यू हो या नहीं। यानी कि 4 साल बाद पता चलेगा क्या होगा, यानी कि 4 सालों तक भी we can understand what is going to happen because Dalai Lama and his succession plan would be more clear going into future now. लेकिन 2007 में Dalai Lama ने फिर से एक स्टेटमेंट दिया था, उन्होंने कहा था कि next Dalai Lama could possibly be a woman, right. अभी तक ये हुआ नहीं है, but still he gave this particular statement. In 2011 फिर से Dalai Lama तेंजिंग ग्यात्सो ने कहा कि अगर China ने किसी Dalai Lama को अपॉइंट किया है, they should not be trusted. अब 2019 में उन्होंने कहा है दिस रीइंकार्नेशन सिस्टम, जो Dalai Lama का सक्सेशन होता है, रीइंकार्नेशन हम लोग कहते हैं, reincarnation of Buddha, that system should end. So probably he was hinting towards some sort of probably a democratic election और some sort of a system which is written in their text कि किस तरह हम लोग अगले Dalai Lama को चूज करेंगे। तो next few years are going to be really really interesting, क्योंकि ये जो issue of succession of Dalai Lama है, it is getting heated up और मल्टीपल पार्टीज यहाँ पे इन्वॉल्व है। India is one party, China is another big party, US is also involve now, and the institution of Dalai Lama and their entire religious followers are at stake here. So let us wait and watch. अगर इस पे कोई डेवलपमेंट आएगी तो we will bring it to you as soon as possible on StudyIQ. That's it from my side. Thank you for watching. जय हिंद।